हेलो दोस्तों, class 12 physics में आपका स्वागत है। आज हम class 12 physics में चैप्टर नंबर 6 जो कि है विद्युत चुंबकीय प्रेरण, इसके बहुविकल्पी प्रश्नों को देखेंगे। तो फिर शुरू करते हैं। हमारा जो पहला प्रश्न है वह है चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक होता है और ऑप्शन है A newton metre per ampere, B volt ampere, C ampere metre और डी ऑप्शन है ओम मीटर। तो आपको बताना है चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक क्या होता है और इनमें से जो सही ऑप्शन है वह है option A newton metre per ampere. यह क्या होता है? चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी परिपथ में प्रेरित धारा की दिशा ऐसी होती है कि वह अपने उत्पन्न होने के कारण का विरोध करती है, यह नियम कहलाता है। और ऑप्शन कौन-कौन से हैं? ए फैराडे का द्वितीय नियम, बी फ्लेमिंग का नियम, सी फैराडे का प्रथम नियम और डी है लेंस का नियम। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा नियम इस स्टेटमेंट को फुलफिल करता है। और जो सही ऑप्शन है वह है ऑप्शन डी, जिसे हम कहते हैं लेंस का नियम। तो लेंस का नियम बताता है कि प्रेरित धारा अपने उत्पन्न होने के कारण का हमेशा विरोध करती है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेंस का नियम किसके संरक्षण नियम का पालन करता है? तो अभी हमने लेंस का नियम देखा था, अब आपको बताना है ये किसके संरक्षण नियम का पालन करता है। ए द्रव्यमान संरक्षण नियम, बी ऊर्जा संरक्षण नियम, सी संवेग संरक्षण नियम और हमारा ऑप्शन डी है द्रव्य अविनाशिता का नियम, यानी कि द्रव्य अविनाशिता संरक्षण का नियम। और इनमें जो सही ऑप्शन है वह है ऑप्शन बी, जो कि है ऊर्जा संरक्षण का नियम। इसका अर्थ यह है कि लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण के नियम का पालन करता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल किस बात पर निर्भर करता है? और ऑप्शन है फेरों की संख्या ए, बी चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन यानी कि चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन, सी परिपथ का प्रतिरोध और ऑप्शन डी है सभी पर। तो आपको बताना है कि किसी कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल इन ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन सही होगा, किन पर निर्भर करता है। और सही ऑप्शन है ऑप्शन डी सभी पर। इसका अर्थ है कि यह फेरों की संख्या पर भी निर्भर करता है, चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन पर भी निर्भर करता है और परिपथ के प्रतिरोध पर भी निर्भर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मीटर लंबा तार उत्तर दक्षिण दिशा में रखकर स्वतंत्रता पूर्वक पृथ्वी की ओर छोड़ा जाता है, इसके सिरों के बीच विभवांतर प्रेरित होगा। तो आपको बताना है कितना विभवांतर प्रेरित होगा। और ऑप्शन है ए 9.8 वोल्ट, बी 1 वोल्ट, सी 5 वोल्ट और ऑप्शन डी है 0। तो आपको बताना है इस तार के दोनों सिरों के बीच कितना विभवांतर प्रेरित होगा। और जो सही ऑप्शन है वह ऑप्शन डी, जो कि क्या है 0, क्योंकि इस तार को कोई भी चुंबकीय फ्लक्स रेखाएं काटते हुए नहीं जाएगी, इसलिए विभवांतर शून्य होगा।
अगला प्रश्न है, एसआई पद्धति में स्वप्रेरकत्व का मात्रक होता है। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों कि स्वप्रेरकत्व का मात्रक क्या होता है। और ऑप्शन है option A weber, option B weber per metre, option C henry metre और ऑप्शन डी है हेनरी। तो काफी आसान है और काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो आप बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। सही ऑप्शन है ऑप्शन डी हेनरी। और यह स्वप्रेरकत्व का मात्रक भी हेनरी होता है और अन्योन्य प्रेरकत्व का मात्रक भी हेनरी ही होता है, आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, किसी कुंडली में लौह चुंबकीय पदार्थ का क्रोड प्रयुक्त करने पर उसका स्वप्रेरकत्व में क्या परिवर्तन होगा, आपको बताना है। ए स्वप्रेरकत्व घट जाएगा, बी स्वप्रेरकत्व बढ़ जाएगा, सी स्वप्रेरकत्व शून्य हो जाएगा, ऑप्शन डी अप्रभावित रहेगा। तो आपको बताना है लौह चुंबकीय पदार्थ क्रोड में रखने पर कुंडली की इस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। और जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी स्वप्रेरकत्व बढ़ जाता है। यदि किसी कुंडली की क्रोड में चुंबकीय लौह चुंबकीय पदार्थ प्रयुक्त करें तो उसका स्वप्रेरकत्व बढ़ जाता है। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन स्वप्रेरकत्व के सिद्धांत पर कार्य करता है? तो आपको बताना है इनमें से कौन सा इंस्ट्रूमेंट स्वप्रेरकत्व के सिद्धांत पर कार्य करता है। A transformer, B transistor, C choke कुंडली और डी क्या है डायोड। तो काफी आसान है, यदि आप थोड़ा भी ध्यान देंगे, आपने थ्योरी अच्छे से यदि तैयार करी है तो आप इसका आसानी से आंसर दे सकते हैं। सही जो ऑप्शन है वो है ऑप्शन सी चोक कुंडली। चोक कुंडली स्वप्रेरकत्व के सिद्धांत पर कार्य करती है, जबकि ट्रांसफार्मर अन्योन्य प्रेरकत्व के सिद्धांत पर कार्य करता है। अगला प्रश्न है, कुंडली का अन्योन्य प्रेरकत्व निर्भर करता है, किन किन बातों पर अन्योन्य प्रेरकत्व निर्भर करता है? ए ऑप्शन फेरों की संख्या, बी क्रोड पदार्थ की कुंडली की क्रोड में कौन सा पदार्थ रखा गया है, सी दूसरी कुंडली के क्षेत्रफल पर, क्योंकि अन्योन्य प्रेरकत्व है इसमें प्राथमिक कुंडली के साथ साथ द्वितीय कुंडली भी होगी, तो ऑप्शन सी है द्वितीय कुंडली के क्षेत्रफल पर और ऑप्शन डी है सभी पर। तो जो सही ऑप्शन है वो ऑप्शन डी सभी पर। इसका अर्थ है कुंडली का अन्योन्य प्रेरकत्व फेरों की संख्या, क्रोड पदार्थ तथा दूसरी कुंडली के क्षेत्रफल पर निर्भर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भंवर धाराएं बनने का कारण है कि भंवर धाराएं किस कारण से उत्पन्न होती हैं? ए ऑप्शन है नियत विभवांतर, इसका अर्थ है कि विभवांतर नियत रहे, कांस्टेंट रहे। बी चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन, कि चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तित हो। सी नियत धारा प्रवाह, यानी कि प्रवाहित होने वाली धारा नियत है। और ऑप्शन डी सभी पर, उपयुक्त सभी पर।
जो सही ऑप्शन है वह है ऑप्शन बी, चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन। जब चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना घटित होती है, जिसके कारण भंवर धाराएं उत्पन्न होती हैं। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको आज के प्रश्न काफी पसंद आए होंगे। बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो आप इनको जरूर तैयार कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय।